Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 7 जून 2021 और आज के डेट के जितने भी important current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही देखेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट और रिलेटेड स्ट्रैटेजी के, तो साथ बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, which university has topped in the T H E Asian University ranking 2021? T H E Asian University ranking 2021 में किस विश्वविद्यालय ने टॉप किया है? तो अभी हाल ही में टी एच ई यानी कि टाइम्स हायर एजुकेशन ने एशियन यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2021 जारी की है और इसमें टॉप किया है चाइना की यूनिवर्सिटी सिंघुआ ने। ठीक है, तो सिंघुआ यूनिवर्सिटी टॉप पे रही है। दूसरे नंबर पे चाइना की ही थी पीकिंग यूनिवर्सिटी। और भारत की तरफ से कौन रही है सबसे ऊपर? तो भारत की तरफ से आई I S C Bangalore थी सबसे ऊपर। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका option number A, Tsinghua university ने टॉप किया इस रैंकिंग में। तो जो ये रैंकिंग है ये टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा जारी की जाती है हर साल। और जो ओवरऑल रैंकिंग है I S C Bangalore की ये थर्टी सेवन्थ थी, भारत की तरफ से सबसे ऊपर थी, लेकिन ग्लोबली यानी पूरे विश्व भर में थर्टी सेवन्थ थी। आई I S C के साथ आई I T रोपड़ और आई I T Indore को भी टॉप हंड्रेड में जगह मिली है। I I T Ropar fifty fifth position पे थी और I I T Indore seventy eighth position पे था। अगला क्वेश्चन है, what is the cost of Indian Navy's project P seventy five to build six conventional submarines? छह पारंपरिक पनडुब्बियों के निर्माण के लिए भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट पी सेवेंटी फाइव की लागत कितनी है? तो इंडियन नेवी यानी भारतीय नौसेना का एक प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट पी सेवेंटी फाइव, जिसके तहत छः कन्वेंशनल सबमरीन्स बनानी है भारत में ही। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो प्रोजेक्ट है इसकी लागत कितनी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तिरालीस हज़ार करोड़ रुपए। इस प्रोजेक्ट की लागत है तिरालीस हज़ार करोड़ रुपए। तो अभी हाल ही में डी ए सी यानी कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने इस मेगा प्रोजेक्ट के लिए ये जो फंड है इसको क्लियर किया है तिरालीस हज़ार करोड़ रुपए का। और ये भारत का सबसे बड़ा मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट होगा, जिसके तहत छः कन्वेंशनल सबमरीन भारत में ही बनाई जाएंगी। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, जो डिफेंस के क्षेत्र में भारत इंपोर्ट करता है अलग कंट्री से, अलग अलग कंट्री के ऊपर डिपेंड है भारत, उसको कम किया जाएगा, भारत आत्मनिर्भर बनेगा। और डीएसी क्या है, तो डीएसी एक डिसीजन मेकिंग बॉडी है जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है। तो Indian army, Indian navy, Indian air force और इंडियन कोस्ट गार्ड से रिलेटेड जो पॉलिसीज़ हैं उनको डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ही जो है तो ये डिसाइड करता है। इसके चेयरमैन होते हैं भारत के डिफेंस मिनिस्टर, जो कि प्रेजेंट में कौन है, राजनाथ सिंह जी। ठीक है, और इसकी स्थापना की गई थी सन 2001 में। अगला क्वेश्चन है, what is the title of series of six short films developed by I E P F A as a training tool? I E P F A द्वारा प्रशिक्षण उपकरण के रूप में विकसित छह लघु फिल्मों की श्रृंखला का शीर्षक क्या है? तो आई ई पी एफ ए ने ट्रेनिंग के लिए जो भी लोग हैं उनको ट्रेनिंग प्रदान करने के लिए छः शॉर्ट फिल्म की सीरीज़ का अनाउंसमेंट किया है। और ये जो शॉर्ट फिल्म है इनका टाइटल है हिसाब की किताब, ठीक है, हिसाब की किताब, ऑप्शन नंबर ए हिसाब की किताब राइट आंसर है। तो जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट है फाइनेंस और कॉर्पोरेट अफेयर्स के श्री अनुराग सिंह ठाकुर जी, इन्होंने छः मॉड्यूल लॉन्च किए हैं इस शॉर्ट फिल्म के रूप में। और आई ई पी एफ ए जो है इसका फुल फॉर्म होता है investor education and protection fund authority. तो जो शॉर्ट फिल्म है इसका शीर्षक याद रखेगा हिसाब की किताब। और इससे होगा क्या, तो जो लोग हैं उनको गवर्नमेंट स्कीम के बारे में बताने के लिए, बजट का इंपॉर्टेंस बताने के लिए, सेविंग के बारे में बताने के लिए, इंश्योरेंस स्कीम की महत्वपूर्णता को बताने के लिए और जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम है उसके बारे में बताने के लिए ये ट्रेनिंग के रूप में छः शॉर्ट फिल्म बनाई गई हैं, जो कि यूट्यूब के माध्यम से लोगों को दिखाई जाएंगी, उनको ट्रेनिंग देने के लिए, उनके अंदर जागरूकता फैलाने के लिए। और हर एक शॉर्ट फिल्म का ड्यूरेशन होगा पाँच मिनट का। अगला क्वेश्चन है, which state has launched knowledge economy mission to boost job prospects. नौकरी की संभावनाओं को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने ज्ञान अर्थव्यवस्था मिशन शुरू किया है? तो अभी हाल ही में केरला में, केरला की गवर्नमेंट ने शुरू किया है नॉलेज इकोनॉमी मिशन, ताकि वहाँ पे जो जॉब के लिए प्रॉस्पेक्ट्स हैं, नौकरी की संभावनाएं हैं, उनको बूस्ट प्रदान किया जा सके। तो केरला की गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है ये नॉलेज इकोनॉमी मिशन, याद रखिएगा। तो जो भी वहाँ पे लोग हैं, एजुकेटेड पीपल हैं, उनको रोज़गार प्रदान करने के लिए, साथ ही जो नॉलेज वर्कर हैं उनको सपोर्ट प्रदान करने के लिए एक सिंगल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है ये, ये नॉलेज इकोनॉमी मिशन नाम का। और ये जो नॉलेज वर्कर आप पढ़ रहे हैं ये क्या होते हैं, तो ये ऐसे वर्कर होते हैं जिनका मेन इनकम या कैपिटल उनका नॉलेज होता है, जैसे कि प्रोग्रामर हो गए, फिजिशियन है, फार्मासिस्ट, आर्किटेक्ट हैं, इंजीनियर हैं, साइंटिस्ट हैं, डिज़ाइन थिंकर हैं। तो ये सब कहलाते हैं नॉलेज वर्कर। और इन्हीं को सपोर्ट प्रदान करने के लिए और एजुकेटेड पीपल्स को रोजगार प्रदान करने के लिए ये नॉलेज इकोनॉमी मिशन शुरू किया गया है। केरला की बात करते हैं, यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, चीफ मिनिस्टर है पिनाराई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। अगला क्वेश्चन है, which union territory has launched Yawn tab scheme. किस केंद्र शासित प्रदेश ने यौन टैब योजना शुरू की है? तो अभी हाल ही में लद्दाख गवर्नमेंट ने शुरू किया है वहाँ पे यौन टैब, ठीक है, यौन टैब याद रखिएगा। और लद्दाख की टेरिटरी में एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए ये योजना शुरू की गई है, जिसके तहत जो वहाँ के सरकारी स्कूल हैं वहाँ पे पढ़ रहे सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनको फ्री में टैबलेट प्रदान किए जाएंगे। लगभग बारह हज़ार तीन सौ टैबलेट का यहाँ पे टारगेट रखा गया है। तो जो लेह में स्टूडेंट हैं उनको ये टैबलेट प्रदान किए जाएंगे। स्कीम का नाम आपको याद रखना है यौन टैब स्कीम, ठीक है। तो जो टैब है इसमें पहले से ही ऑनलाइन और ऑफलाइन कंटेंट होंगे, जैसे कि टेक्स्ट बुक उनकी पढ़ाई के लिए, video lecture, online class attend करने के लिए एप्लीकेशन। और उसके बाद ये सारे टैबलेट जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहे हैं स्टूडेंट उनको डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, ताकि उनके पढ़ाई पे कोई भी व्यवधान ना पैदा हो। लद्दाख की बात कर लेते हैं तो यूनियन टेरिटरी का इसको स्टेटस मिला था इकतीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को, जब जम्मू और कश्मीर और लद्दाख एक अलग अलग यूनियन टेरिटरी बने थे। लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा कृष्णा माथुर और कैपिटल है लेह और कारगिल दोनों।
अगला क्वेश्चन है, who has launched senior care ageing growth engine that is SAGE portal. Senior care ageing growth engine यानी कि सेज पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तभी हाल ही में थावर चंद गहलोत जी ने लॉन्च किया है सेज पोर्टल। तो इसमें सबसे ज़रूरी इसका फुल फॉर्म, सेज का फुल फॉर्म है senior care ageing growth engine. और थावर चंद गहलोत जी कौन है? तो ये भारत के सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के यूनियन मिनिस्टर हैं। नाम याद रखिएगा, थावर चंद गहलोत जी ने लॉन्च किया है senior care ageing growth engine यानी कि सेज पोर्टल। और ये जो पोर्टल है, ये जो भारत में ओल्ड एज पीपल हैं इनकी सुविधाओं के लिए लॉन्च किया गया है। तो इसके लिए 25 करोड़ रुपए का फंड जारी किया गया है वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए। और एक ही स्टॉप पे यानी कि एक ही जगह पे अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट और सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए जो वृद्ध व्यक्ति हैं, वरिष्ठ नागरिक हैं, उनको इस टाइप की सर्विसेज देने के लिए इसे शुरू किया गया है। तो जो सर्विसेज हैं ये स्टार्टअप के द्वारा दिए जाएँगे, ठीक है। भारत के जो नए नए स्टार्टअप हैं उनके द्वारा ये सर्विसेज और प्रोडक्ट दिए जाएँगे और इनको फंड दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से। तो अलग-अलग तरह की सर्विसेज जैसे कि हेल्थ से रिलेटेड सर्विस और प्रोडक्ट है, हाउसिंग से रिलेटेड सर्विस है, या केयर सेंटर है जैसे, उनकी सुविधाओं के लिए और उनके मेडिकल हेल्प के लिए ये सारी सुविधाएँ एक ही स्थान पे एक ही जगह देने के लिए सेज पोर्टल लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new Indian Air Force vice chief. भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में विवेक राम चौधरी जी इनको नियुक्त किया गया है आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स के नए वाइस चीफ के रूप में। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है ये, नाम याद रखिएगा। इंडियन एयरफोर्स के वाइस चीफ बन गए हैं विवेक राम चौधरी। तो विवेक राम चौधरी जी के पास पहले दिल्ली में वेस्टर्न कमांड का जो चार्ज था ये था, और अब ये वाइस चीफ बन गए हैं इंडियन एयरफोर्स के। तो इनकी जगह एयर मार्शल वल्लभ राधाकृष्णा जो हैं ये दिल्ली में वेस्टर्न कमांड का चार्ज लेंगे। इसके अलावा air marshal R J Duckworth जो हैं ये प्रयागराज में सेंट्रल एयर कमांड का चार्ज लेंगे, और एयर मार्शल विवेक राम चौधरी जी ये वाइस चीफ बन गए हैं भारतीय वायुसेना के। अगला क्वेश्चन है, which Indian PSU has joined United Nations CEO water mandate. कौन सा भारतीय सार्वजनिक उपक्रम संयुक्त राष्ट्र के सीईओ जल जनादेश में शामिल हो गया है? तभी हाल ही में एनटीपीसी लिमिटेड, ठीक है, एनटीपीसी लिमिटेड यूनाइटेड नेशंस के सीईओ वाटर मैंडेट में शामिल हो गया है। और ये है क्या सीईओ वाटर मैंडेट? तो ये एक ऐसा कोवेटेड लीग है, मतलब जो कंपनियां हैं पूरे विश्व भर में अलग-अलग देश में, तो उनका एक लीग है जिनका मेन फोकस होता है जो वाटर होता है उसके मैनेजमेंट के लिए, मतलब पानी को अच्छी तरह से मैनेज किया जाए, उसका मिसयूज़ ना किया जा सके, ताकि कम से कम पानी वेस्ट हो। तो एनटीपीसी अलग-अलग तरह के यहाँ पे स्टेप्स लेगा, अलग-अलग मेथड्स अपनाएगा ताकि ये वाटर को अच्छी तरीके से मैनेज कर सके और उसे वेस्ट ना करे। इसके अलावा ये थ्री आर पॉलिसी को भी फॉलो करेगा। थ्री आर क्या है? रिड्यूस, रीयूज़ और रिसाइकल, मतलब कि पानी को, पानी के वेस्टेज को रिड्यूस करना, पानी को ज़्यादा से ज़्यादा रिसाइकल करना, उसे रीयूज़ करना, ठीक है। तो थ्री आर आर पॉलिसी को ये अपनाएगा एनटीपीसी।
ताकि पावर जनरेट करते समय, पावर बनाते समय एनटीपीसी ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को कंजर्व कर सके। एनटीपीसी की स्थापना हुई थी 1975 में, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं गुरदीप सिंह। अगला क्वेश्चन है, what is the name of India's oldest hydrographic survey ship decommissioned recently? हाल ही में सेवा मुक्त किए गए भारत के सबसे पुराने जल सर्वेक्षण पोत का नाम क्या है? तो अभी हाल ही में आईएनएस संधायक, नाम याद रखिएगा, आईएनएस संधायक, ये जो है ये सबसे पुराना जल सर्वेक्षण पोत था, यानी ओल्डेस्ट हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप था भारत का। हाल ही में इसे डीकमीशन कर दिया गया है और इसे सेवा से मुक्त किया गया है, मतलब डीकमीशन कहाँ किया गया है? विशाखापट्टनम में, याद रखिएगा। तो इसने भारतीय नौसेना में 40 साल से ज़्यादा अपनी सर्विस दी और लगभग 200 से भी ज़्यादा हाइड्रोग्राफिक सर्वे में पार्टिसिपेट किया। तो दो की मिशन है, याद रखिएगा, 1987 में ऑपरेशन पवन और 2004 में ऑपरेशन रेनबो में इसने पार्टिसिपेट किया था। और भारतीय नौसेना की बात कर लेते हैं, यहाँ का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और जो चीफ है नेवल स्टाफ के ये हैं एडमिरल करमबीर सिंह। अगला क्वेश्चन है, which film festival was organised recently by film division on environment? हाल ही में फिल्म प्रभाग द्वारा पर्यावरण पर किस फिल्म समारोह का आयोजन किया गया था? तो अभी हाल ही में 5 जून को मैंने पढ़ाया था आपको कल, पूरे विश्व भर में विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पर्यावरण के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए। तो इसी दिन के ओकेशन पे जो फिल्म डिवीज़न है इनके द्वारा एक फिल्म फेस्टिवल ऑर्गेनाइज कराया गया वर्चुअली ऑनलाइन, जिसके तहत इन्वायरमेंट थीम पे रिलेटेड फिल्म्स दिखाई गई, जिसमें इन्वायरमेंट से रिलेटेड स्ट्रॉन्ग मैसेजेस दिए जा रहे हैं लोगों को। तो इस फिल्म का फेस्टिवल का नाम क्या है, क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है। तो इसका नाम है ओएसिस ऑफ होप। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। फिल्म फेस्टिवल का नाम है ओएसिस ऑफ होप, याद रखिएगा। तो ये जो फेस्टिवल है ये 5 और 6 जून को ऑर्गेनाइज कराया गया था, जैसा कि मैंने बताया वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे को मार्क करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, which country's former president and prime minister Anerood Jugnauth passed away recently? हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जुगनौथ का निधन हो गया है? तो नाम याद रखिएगा अनिरुद्ध जगन्नाथ। हाल ही में इनका इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है और ये मॉरिशियस, ठीक है, याद रखिएगा मॉरिशियस के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। और इनका नाम इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अभी हाल ही में 2020 में भारत ने इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया था, ये आपको याद रखना है। और मॉरिशस के ये पूर्व प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, ये याद रखना है। और मॉरिशस की बात हो ही रही है तो प्रेजेंट में भी देख लेते हैं, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं प्रेजेंट में पृथ्वीराज सिंह रूपून, प्राइम मिनिस्टर हैं प्राविंद जुगनौथ, करेंसी है मॉरिशियन रुपी और कैपिटल है पोर्ट लुइस। अगला क्वेश्चन है, who has been named Premier League player of the season for 2021? किसे 2021 के लिए Premier League player of the season चुना गया है?
तो अभी हाल ही में रूबेन डियास रूबेन डियास को चुना गया है Premier League player of the season. तो प्रीमियर लीग जो है ये इंग्लिश फुटबॉल क्लब का काफ़ी ज़्यादा फेमस टूर्नामेंट है, जिसे इस साल मैनचेस्टर सिटी ने जीता था। तो अभी हाल ही में मैनचेस्टर सिटी के ही डिफेंडर हैं ये रूबेन डियास, और इन्हें Premier League player of the season के रूप में चुना गया है 2021 के लिए। इसके अलावा फिल फोडेन को young player of the season के रूप में भी चुना गया है, ये नाम भी याद रखिएगा। तो अब समय आज के क्विज का। आज के क्विज का क्वेश्चन है who has been appointed as the next ambassador of India to South Sudan. दक्षिण सूडान में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये रहे आपके ऑप्शन, मेक श्योर आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में। उसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है या आपका कोई सजेशन है वीडियो या चैनल के बारे में, तो आप बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपसे पूछा था which state government has launched Akanksha online portal on C S R activities. किस राज्य सरकार ने सी एस आर गतिविधियों पर आकांक्षा ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया? तो इसका राइट आंसर था कर्नाटका। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूजफुल लगे होंगे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन आपको मिलती है इसलिए मेक श्योर बेल आइकन जरूर दबाइएगा। और रिवीजन के लिए पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा चैनल पे प्रतियोगिता दर्पण का एनालिसिस अवेलेबल है, रोजगार निर्माण का एनालिसिस अवेलेबल है, जीके की ट्रिक्स हैं, ओके, तो ये सारे सेक्शन भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो मेक श्योर वहाँ पे भी ज़रूर विजिट करें। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में नए करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए take care and thank you guys.